अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Sehri के लिए ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी जो आपको दिन भर फ्रेश और एनर्जी से भरपूर बनाए रखेंगे। मैंने इस ड्रिंक को खजूर से बनाया है। अमेजिंग टेस्ट और सेहत से भरपूर यह ड्रिंक मिनटों में बनकर तैयार है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले खजूरों को अच्छी तरह धोकर उसके अंदर की गुठली निकाल देंगे। खजूरों में फाइबर, कैल्शियम, मैग्नीशियम के साथ भरपूर मिकदार में न्यूट्रिशन होते हैं। और वैसे भी रमज़ान के दिनों में खजूर अमूमन सभी के घरों में होती है। इफ्तार के साथ साथ इन खजूरों को आप Sehri में भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने 9 से 10 खजूरों की गुठलियाँ निकाल ली है और इसी के साथ थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम ऐड करेंगे, या फिर आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर लीजिएगा। अगर नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। सिर्फ खजूर और दूध से भी ये बनाई जा सकती है। इसके अंदर मैंने हाफ कप गर्म दूध ऐड कर दिया है और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून चिया सीड लिया है, जिसे हाफ कप पानी में सोक कर देंगे। छोटे-छोटे काले और भूरे रंग के ये चिया सीड को सुपर फूड भी कहा जाता है। Omega 3 fatty acid, fibre, protein, antioxidant का यह बहुत ही अच्छा सोर्स है। 10 मिनट में यह भी अच्छी तरह फूल जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं तो यह देखिए यह थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। और अब इन खजूरों को हम जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे 2 कप ठंडा दूध। जार का ढक्कन बंद करके इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो यह देखिए यह अच्छी तरह ब्लेंड हो चुका है। अब हम इन्हें सर्विंग ग्लास में निकाल लेंगे। सर्विंग ग्लास में सबसे पहले चिया सीड डालेंगे 1 टीस्पून, जिसे मैंने सोक करके रखा था। सोक किए हुए चिया सीड को आप पानी के साथ डालकर ले सकते हैं, सैलेड में डालकर, दही के साथ या फिर स्मूदी वगैरह में डालकर यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे खजूर से बना यह shake. खजूर बहुत ही मीठे होते हैं, इसलिए मैंने इसमें शक्कर ऐड नहीं किया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप इसमें थोड़ा शहद ऐड कर लीजिएगा। मैंने चिया सीड इसमें डाला था, इसलिए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यह लीजिए सुपर टेस्टी सुपर healthy खजूर की shake हमारी तैयार है। इसे आप Sehri में बनाकर पिए या मिनटों में तैयार हो जाएगी, जो आपको दिन भर एनर्जी से भरपूर और फ्रेश रखेगा। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे इस healthy drink की रेसिपी को। रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। प्लीज़ Cook With Ladly को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।